नमस्ते विद्या दिमित्रों शांतिनी केतें विद्या संकुल आपनों हादिक कस्वागत करे छे दोरन चो विशर हिंदी पाट आठ राजा क्या हिस्सा इस कहानी में एक प्रजा वस्तर राजा का वढ़न है राजा प्रजा की कठनाईयों में हमेश्या उसकी मदद के लिए तत्पर रहते हैं राजा बोज बड़े प्रजा वस्तर थे 20 मयम राजा में गुम गुम कर प्रजा की कठनाईयों को देखा करते थे वर उन्हें यता संपव दूर किया करते थे। बोज राजा खुब प्रजा प्रेमी अत्या तेओ जात्ते राज्य मा फरी फरी ने प्रजा ने तकली पो जोता अन्य ते यता संपव दूर करता। एक दिर राज्या अपनी राणी के साथ रत पर सवार होका राज्य का ब्रह्मां कर रहे थे एक दिवस पोता नी राणी साथे रत मों बेसीने राज्य मों फोरी गया हता वे राज्दानी से बहुत दूर निकल गई ते राज्दाने दिखुबत दूर निकली गया उन्होंने देखा कि एक खेत में एक किसान हल जोता रहा है मगर उसके हल में एक ही बेल है दुसरे बेल को उस्तान पर उसकी स्री हल खिंच रही है तेमने जो के एक खेतर में एक खेडूत हल जला विरोयों तो परन्तु तेना हल में एकज बढ़त छे पीजा बलतने जग्याई तेनी पत्नी हड़ खिंची रही हती राजा बोज ने रत रोका और किसान के पास जाकर कहा बोज राजा रत रोकियों और खेड़ोतनी पास से जाइने कई बले आदमी तुम क्या अत्याचा कर रहे हो बला मांस तुँ आ कि वो अत्यार्चार करी रहयो छे वला कई स्री को भी हल में जोता जाता है अरे क्या स्रीनेशु हलमो जुतराती से लेके जोडाती से मेरा एक बेल मर गया है मारो एक बड़त मरी गयो छे दूसरा बेल खरीदने के लिए मेरे पास जैन नहीं है अगर खेत न जुता तो मैं रखोंगा क्या करकर कीसान पून अपने कार्या में लग गया जो खेता ने खेडवा मन अवी तो हूँ शूख आई एम कहीने खेडू परिती पोताना काम मो लागी गयो राजा ने कहा अरे भाई जरा सून तो खरा जो कहना है मेरे साथ चलते चलते कहो मेरा काम क्यों रोकते हो किसान ने कहा जे के ओ ओ ओ ते मारे साथे साथे चलते चलता हो कहो मारू काम शाम आटे एटका ओचो खेडूते कहू राजा बोज उसके साथ साथ चलने लगे बोज राजा तेनी साथे साथे चलवा लागया अपने काम के प्रती कीसां की लगन देखकर राजा बोज बहुत प्रपावित हुए वह बोले बले आदमी इस प्रकार तो तुम्हारी पत्नी ठक जाएगी और ठकावड की जग़ से कोई दूसरा कारिय भी नहीं कर सकेगी पोताना क्राम प्रत्ते खेडूतनी लागनी जोईने भोज राजा खुब प्रपावित थाई गया और तेमने कहुँ बला मानस आ दित्ते तो तारी पत्नी ठाकी जसे अने ठाकने काराने बिजू कोई काम पन नहीं करी सके किसन बोला तो भी तुम्हें बताओ मैं क्या करो खेडू के करें तो पची तमेज काओ मुंसु करो राजा ने कहा तुम मेरे साथ चलो मैं अपना एक बेल तुम्हें दे देता हूं राजा कहिं तुमारी साथे चाल हूं मारो एक बड़तने आती दवू चूँ मगर इतनी देर मुझे काम रोकना पड़ेगा तुम्हें बैल ला दो किसन बोला परन्तु इटलो वकत मारे काम अटकाओ पड़से तमेज लावी आपने खेडूते कहूं अच्छा ऐसा करो तुम अपनी पत्नी के रत पास देज दो वो मेरी पत्नी से बैल ले आएगी अब तब तक मैं तुम्हारे हल मैं जुतूंगा राजा ने कहा ठीक तेरे एम कर तू तारी पत्नी ने रत्नी पासे मुकली दे मैं ते मारी पत्नी नी पासे थी बर्द लई आवसे त्यों सुधी तू तारा हल्मो जुत्राइस हूं तारा हल्मो जुत्राइस राजा एक हुँ किसान इस वात पर राजी हो गया राजा बोज हल में जुद गए और किसांग की पत्नी रद के पास चली गई उसने राणी को सारी बात बता दी खेरुते आ बात मानी ली दी राजा बोज हलमो जुद राई गया और खेरुतनी पत्नी रद पासे चली गई तेने राणी ने बदी बात करी राने ने पूरी बात सुनकर कहा तुमारा बैल तो कमचर होगा वह अमारे बैल के साथ नही दे सकेगा पूरी बाद स्वविने राणी कहीं हूँ तमारों बढ़त तो नीरबल लेके दूबलो पातरों छे ते ए अमारा बढ़त नी साथे चाले सकसे नहीं इसलिए तुम दोनों ही बैल ले जाओ एटला माटे तमें बनने बढ़त लाई जाओ किसन की पत्नी दोनों बैल लेकर खेत पर पहुँची खेडूत नी पत्नी बनने बढ़तने लाईने खेतरे पहुँची किसन बहुत प्रसंद हुआ खेडूत खुश थयो राजा बोज ने कहा राजा बोज राजा कहूं अगर कभी कोई दिक्कत हो तो मेरे पास आना कहकर राजा बोज ने उसके अपना परिचाई दिया तो किसा बहुत शर्मीद हो गया एम कहीने बोज राजा ये पोता नों परिचाई आपयो तो खेडूत खुबर शर्माई गयो उसने राजा से बार बाक शमा मागी तेमे वारम बार राजा ने माफी मागी राजा प्रसंद होकर वापस चल दिये राजा प्रसंद थाईने चालया गया उस बार उस किसान के खेट में बहुत अच्छी वसल हुई ये वक्ते खेडूत ना खेटर में खुबर सारुपा थाई उसके आच्छरे का ठिकाना न रहा जब उसने देखा कि खेट में जितने इससे को राजा बोज ने जोता था उसमें मोती उगे थे बाकी के इससे में उम्दा किस्म के गेऊ उगे थे खेटर में जितला बागमा भोज राजा है हर खेडू अतु तेमा मोती उगे ए जोईने खेडूत ना अच्चा ने उनों पान न बाकी ना भागमा उम्दा उम्दा प्रकरन के उन्चा प्रकाना गऊ उगे किसान बहुत प्रसन्र हुआ है किसान ने सारे मोती उटे किये और राजा भोज के पास जा पहुचा खेड़ूते बदा मोती एक टाल के बेगा करया और भोज राजा ने पासे गया उनके सारे मोती राजा के चर्णों में रख दिये एने बद्दाज मोती बोज राजा ना चरणों मिलेके पगमों मुखी दिदा और राजा के पास राजा को सारा किस्ता को सुनाया और राजा ने आखी गतना आखी बात कही राजा ने कहा ये मोती तुमारे खेत में हो गये थे राजाय कईू आ मोती तमारा खेतर में गया दा इन पर तुमारा हक है एना पर तारो अधिकार छे आने इन्हें तुम्हें अपने अधिकार में रखो आने तूज राख नहीं मारा जो अपना परिश्रम का प्रताब है ना मारा जो अपना परिश्रम का प्रताब है इसलिए मैं इन्हें नहीं ले लाँ जाऊंगा आती हूं नहीं लई लव मारी मेरी प्रत्ना है कि आप उन्हें राजा कोश में राज कोश में जमा कर लें मारी वीनन दी छे के आ, मोतियों ने राज्यना खजामराम जमा करी दो और गरीबों की बलाई के लिए कामले किसान ने प्रात्ना की औने गरीबों ना बलाई में तेनों उप्यों कर जो खेडूते प्रात्ना करी किसान की बात सुनक राजा बहुत प्रसंद न हुए और उने ने मोती स्विकार कर लिये राजा घेरुती बात सबीने खुबत प्रसंद थाया जेमने मोती स्विकारी लिजान अवे अपने शब्दार चा जुई शुन प्रजा वस्तले ले प्रचा प्रेमिंग स्वायम एटले खूद यता संभव एले जोज संभव है भ्रमार एटले गुमना अत्याचार एले जुल्म पुना एटले फिर से दोबारा थकावाट एले थकना कमजोर एले निर्वल अशक्त दिक्कत एले बाटा परिशानी उम्दा किसमेले उत्तम प्रकान